आपके बच्पन की एक पोल मैंने खुली, एक मुझे और आपने बताया है कभी, कि आप टीचरों को क्लास के बाद गाने सुना के जो जादा नहीं को बिल्कुल, मार्च मिल जाते थे, हमको फोन आ जाता था, बेटा घर आ जाना अज शाम को, और एक आद भजन सुनाना, तो ह कोपी हमारे सामने रख देते थे, जितने मर्जी ले लो, नमबर, तो हम उनसे कहते थे, हमको सिर्फ चालिस परसंट चाहिए, हमको सिर्फ पास होना है, हमको डिस्टिंक्शन नहीं लानी, वो दूसरों को तीछे, और हम आपको बताएं कि हमने कभी तीन घंटे, क्या सब पकड़ने रखते थे, हमको कौन डॉक्टर बनना था, लेकिन पिता जी ने एक कंडिशन रखी थी, कि अगर मुंबई जाना है, कुछ काम करने, तो बीए करना जुरूरी है, तो हमने का प्ड़ना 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 थोड़ा, तो पढ़े भी लखनों यूनिवर्स ग्रहन किया है, उस सुन-सुन के किया है, पिता जी के साथ में बहुत ज़्यादा बैठा नहीं हूँ, उनको सुन-सुन के, मेरी मा भी गाती थी, उनको भी सुन-सुन के, हमारी मा थोड़ा-थोड़ा गाती थी, कथक भी करती थी, उन्होंने फिर शादी के बाद बिलकुल बन कर दिया था लेकिर गाना उन्होंने रखाता थोड़ा थोड़ा तो मैं तो बहुत रियाज करता था रियाज नी करती थी तो मैंने सोचा कि मैं रेडियो अडिशन दू तो उन्होंने का मेरा भी फॉर्म भर दो रियाज रियाज करती नहीं ने मेरा फॉर्म भर दो अपने प्रिच्रों को से नंबर लेने वाले भजन थे क्या वही भजन है या कुछ बदलाव आया है बदलाव बहुत आया है लेकि जैसे उसके बाद हमने कंपोज किये ऐसी लागी लगन जग में सुंदर हैं दो नाम वकाला एक बासरी वाला यह सब लेकिन उन दिनों जो उनको सुन और गाते थे ठूमक चलत रामचंद्र बाजत पंजनिया ठूमक चलत राम घस तरह को